नमस्कार स्वागत है आपका Self Study के चैनल में और आज हम अपनी इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं कि चंडिगड जो की एक Union Territory है के अंदर शाषित परदेश हैं उन्होंने काये कि देखे हमारा जो कोई परतिनीदित नहीं है राज्यसभा के अंदर तो एक राज्यसभा क है जहां पर कोई विधान सभा नहीं है तो क्या वो एक राज्यसभा के अंदर सीट की मांग कर सकता है तो एक तो ये बात हम देखेंगे साथी साथ Public Bill और Private Bill में फरक क्या होता है तो इस बात को भी हम जो है cover करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर कि मितलब Private Bill क्या आप जैसे जैसे या कोई Private Company आगे Private Bill आ सकती है कि हम तो इसको हम देखेंगे Public Bill का मतलब Government Bill भी होता है तो ये चीज़ ध्यान रखना पीडियो जो है वो आप लोगों को प्रवाइड करवाए जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलिग्राम का तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को देखें बोला गया है क कि हाली में चंडिगड नगर निगम त्यान रखना बोला किसने हैं चंडिगड नगर निगम ने बात बोली है कि समीधान के आर्टिकल 80 में शंशोधन के प्रस्ताव को मंजूरी दी है किसने मंजूरी दी है चंडिगड के नगर निगम ने शंशोधन नहीं किया इन्होंने इन्होंने कहा है कि संशोधन किया जाए जो एक परस्ताव इनके पास आया था चंडिगर नगर निगम के पास इन्होंने उस परस्ताव को मंजूरी दी है और जिस परस्ताव में ये बात बोली गई है कि एक संशोधन किया जाए किसके अंदर आर्टिकल 80 के अंदर ये प्रस्ताव लाया कौन प्रस्ताव लाये मनिश्टिवारी जी कौन है Member of Parliament मैं लब कि सांसद है ये कहां से हैं तो पंजाब से हैं तो पंजाब से ये जो है वो सांसद है पंजाब में कहां से अनन्दपुर साहीब से हैं और आपको इनका जो है मैंने मतलब के आपको डिटेल दे दी मैंने तो मनिश्टिवारी जी के दौरा एक परस्ताव लाया गया कि आर्टिकल 80 के अंदर एक संशोधन किया जाए और उस संशोधन के तहत क्या होगा कि जो पार्षद हैं चंडिकड के वो राज्यसभा में एक परतिनी दी भेज सके यानि पार्षद को पावर दी जाए राज्यसभा का सदस्य चुनने की ये संशोधन करने की मांग या फिर कहीं ये परस्ताव लाया गया है कि इनके द्वारा एक मेंबर ऑफ पार्लेमेंट है पंजाब के आनदपुर साहिब से मनिश तिवारी जी इनके द्वारा और इस परस्ताव को मंजूरी दे दी गई है नगर निकम ने चंडिकड तो बोलेगा हमको तो पावर मिल रही है आने तो भई तो यह तो क्यों बना करेंगे तो बात करेंगे कि क्या यह जो मांग की जारी है क्या इसको पूरा कर दिया जाएगा तो एक बार जड़ा आर्टिकल अस्ती के उपर नजर मार लेते हैं क्या है तो आर्टिकल अस्ती जो है उसके अंदर जो राज्यों की परिशन राज्यों की परिशन बोले तो राज्यसभाई होती है तो राज्यसभा की सरंचना से संबंदित है सरंचना का मतलब क्या होता है सरंचना का मतलब यह है कि राज्यसभा में सदस्य कितने होंगे उन सदस्यों का चुनाव कैसे होगा यहा seat नहीं है इनके पास हाँ लोकसभा की जरूर seat है और वो भी एक है राज्यसभा की नहीं है तो यह चाहरे हैं कि राज्यसभा के अंदर भी हमें एक seat दे दी जाए तो चलिए एक बार जोड़ा इस प्रस्ताव इस विधेक के बारे में जान लेते हैं कि क्या फरक भी बता दूँगा तो यह जो मेंबर और पार्लामेंट मनिश्टिवारी जी जो बिल ले कहा हैं उसको निजी विधेक या फिर कहीं एक प्राविट विधेक कहा गया है और इस बिल में बोला गया है कि आप एक प्रावधान जोड़ दीजिए इसमें मांग की जारी एक प्रावधान जोड़ने की जिसमें क्या होगा जो राज्ये सभा है राज्ये की परिशद कहलो या राज्ये सभा कहलो कि जो राज्ये सभा है उसमें केंदर शाशित परदेश चंडिगड का परतिनी धी एक निर्वाचक मंडल द्वारा चुना जाए क्या बोला गया है जैसे मैंने आप लोगों को थोड़े देर पहले बोला एक निर्वाचक मंडल एड किया जाए किसमें आर्टिकल असी के अंदर क्या इससे पहले निर्वाचक मंडल होता नहीं है क्या article 80 के अंदर हाँ होता है तो ये नई मांग क्या कर रहे हैं ये नई मांग ये कर रहे हैं कि ये जो निर्वाचक मंडल आप add कर रहे हो ना article 80 के अंदर इस निर्वाचक मंडल में शामिल होंगे चंडिगर नगर निगम के निर्वाची सदस्य है यानि पार्षद शामिल होंगे और अब तक कौन हो रहा था इस निर्वाचक मंडल में और अब तक हो रहे थे विधान सभा के सदस्य है विधान सभा के जो सदस्य थे वो इस निर्वाचक मंडल में शामिल थे अब तक अगर यह शंशोधन हो जाता है इसको पास कर लिया जाता है तो कौन शामिल हो जाएंगे पार्षद शामिल हो जाएंगे पार्षद के पास इतनी पावर चली जाएगी कि भई वो राज्य सभा का सदस्य चुन सके तो ये जो है वो मांग की जा रही है यहाँ पर आर्टिकल 80 के अंदर शंशोधन करने की साथ इसाथ एक और मांग की गई है कि entry number 32 और चंडिगड entry 32 चंडिगड के साथ समिधान की जो चोती अनुसूची में भी शंशोधन की मांग की गई है समिधान की जो चोती अनुसूची है उसमें क्या है उसमें seat का allocation है मतलब की seat निर्धारित की गई है कि जो राज्ये हैं उनके अंदर कितनी seat दी जाने चाहिए राज्ये सभा की या फिर जो केंदर शाशीत परदेश हैं जिनके अंदर राज्ये सभा का परतिनी धित्व है उनको कितनी seat दी जाने चाहिए तो ये सारी बातें जो है वो समिधान की चोती अनुसूची में लिखी गई है यहां पर भी जो है वो शंशोधन की मांग की गई है तो उमीद करता हूँ कि आप लोगों को ये चीज समझ में आ गई होगी कि मांग क्या की जा रही है और किसको लेकर ये चीज़ें की जा रही है आर्टिकल 80 हो गया, राजय सबा के अंदर एक निर्वाचक मंडल की मांग की जा रही है और उस निर्वाचक मंडल में कौन होने चाहिए, यहाँ पर नगर निगम के निर्वाची सदस्य शामिल होने चाहिए पार्षत शामिल होने चाहिए, अब तक कौन हो रहे थे, विधान सभा के सदस्य शामिल थे, अगर ये पास होता है, तब होगे, अभी तो बात आएगी कि पास होगा कि नहीं होगा, सारी बाते हम यहाँ पर डिसकस करेंगे, तो चलिए, एक बार थादा आर्टिकल 80 के उपर किये जाते हैं, चुने जाते हैं, और 12 सदस्यों को नॉमिनेट किया जाता है, किसके दोरा, प्रेजिदेंट के दोरा नॉमिनेट किया जाता है, क्लीर हो गया, अभी जो 233 सदस्य जो हैं, वो ऐलोकेट किये जाते हैं, वहाँ पर population के according, population के राज्ये के अंदर seat दी जाती है population के according ये चीज़ें जो है वो की जाती है clear हुआ अब आगे चलते हैं अभी चंडिगड के बारे हम बात कर लेते हैं कि चंडिगड की जो है वो अभी स्तिती क्या है देखें चंडिगड में तो विधानसभा है नहीं और ये एक बिना विधानसभा वाला केंदर शाशित परदेश है लेकिन यहां एक लोगसभा की सीड जरूर है MP यानि संसल सदसे है लोगसभा की एक सीड जरूर है जिन जहां पर चंडिगड के जो निवासी है डिरेक्ट मतदान के द्वारा हर पांस साल में एक सांसद को यह चुनते हैं अब यहां पर पूदुचेरी होगी जम्मू कश्मीर हो गया राजधानी दिल्ली हो गई जहां पर केंदर शाशित परदेश तो हैं लेकि इनका जो है राज्यसभा के अंदर परतिनी धितू भी है यानि यह यूनियन टेरिटरी होते हुए भी कौन-कौन सी तीन है पूदुचेरी, जम्मू कश्मीर और दिल्ली यह केंदर शाशित परदेश यह यूनियन टेरिटरी होते हुए भी इनके पास राज्यसभा के अंदर इनका परतिनी धितू भी है और जो बाकी बचगी अपने पास यूनियन टेरिटरी कौन-कौन सी लद्दाक, चंडिगर, दादर, नगर, हवेलियम, दीव, अंडवार, निकोबार और लक्षदीव यह जो बाकी बचगी अपने पास यूनियन टेरिटरी इनका राज्यसभा के अंदर कोई परतिनी धितू नहीं है अब क्या-क्या दिक्कत आएंगी इन्होंने तो बोल दिया कि हम जो है एक बिल लेकर आए हैं और यहाँ पर हमें क्या पार्शद को पावर इतनी दी जाए कि वो एक राज्यसभा को राज्यसभा के सदस्य को चुन सकें तो दिक्कत क्या आने वाली है कोई प्रोब्लम है क्या इसमें हाँ भी बहुत बड़ी प्रोब्लम है उस प्रोब्लम को देख लेते हैं कानूनी अपत्तियां क्या आ सकती है देखे निर्वाचित नगर निगम पार्षद जो पार्षद होते हैं वो राज्यसभा के लिए एक सदस्य का अगर चुनाव करते हैं तो उनके पास इतनी पावर है ही नहीं उनको इतनी पावर दी नहीं गई समिधान नहीं ही नहीं दी उनको पावर अगर वाइसा करने की मांग कर रही हैं तो वो ये कह रहे हैं कि हमारी शक्तियां बढ़ा दी जाए तो आप आज ये बोल रहे हो कि राजे सभा के लिए हम सदस्य की चुन सकते हैं तो कल को तो आप और भी जो है पावर की मांग करने लग जाएंगे और भी जो बाकी जो है स्टेट या फिर राज्य जो है जो आप फिर कहें जहां पर नगर निगा महसारी की जगा वो भी बोलेंगे कि हमको इतनी पावर दी जाए तो सबको इतनी पावर दी जाएगी तो विधान सभा जहां पर MLA है और आप पार्षद है इनमें फर्क क्या रह जाएगा अगर दोनों को पावर एक समान दे दी गई तो एक तो ये दिक्कत होगी अब यहां पर क्या Municipal Corporation के दोरा चुनी नहीं जाती है क्या राज्य सभा के अंदर सीट को मतलब क्या परतिनिधी को चुना नहीं जाता देखी चुना गया था 1966 में 1966 से लेकर 1990 तक दिल्ली के अंदर राज्य सभा के जो सांसद है उनका चैन किया गया था दिल्ली Metropolitan Council के दोरा लेकिन Metropolitan Council के दोरा किया गया था ना कि Municipal Corporation के दोरा किया गया था इन दोनों में फरक है चंडिगड़ के अंदर Municipal Corporation है ना कि Metropolitan Council है दूसरी बात ये आप जो विधान मंदल बात कर रहे हैं जो यहां पर निर्वाचक मंदल बात कर रहे हैं उस निर्वाचक मंदल में विधान सभाओं के सदस्या होते हैं तो विधान मंदल के निर्वाचक मंदल होता है और एक आप बोल रहे हो MC का निर्वाचक मंदल तो इन दोनों में फरक है ना इन दोनों की पावर में फरक है समदान में यहां पर इनकी पावर को distribute किया गया है आप उस समिधान के दाइरे को बढ़ा नहीं सकते हो कि मुझे ये भी पावर चाहिए कल को मुझे ये भी पावर चाहिए आप ये नहीं कर सकते हो साथ-साथ चंडिगड में दिल्ली के तरह कोई विधान सबा तो है नहीं साथ यसाथ वहाँ दिल्ली के अंदर महानगर यह परश्यदियानी Metropolitan Council भी नहीं है तो यह सब चीज़ें कमी हैं चंडीगड़ के अंदर अगर विधान सबा नहीं भी है तो वहाँ पर अगर Metropolitan Council होती तब भी एक तरीके से सोच सकते थे लेकिन वहाँ पर Municipal Corporation है क्लियर अब साथ यसाथ राज्यसभा सांसद का चेहन करना नगर निगम के कारणियों के जितनी उनको जो पावर दी गई है उसके दाइरे से बहुत ज़ादा बाहर है भाई यह जो नागरिक निकाय यानि Civic body के कारणियों को कारणियों को दाइरे से विस्तारित किया जाना अब कह रहे हैं कि हमको पावर दे जीजिए हमारी दाइरे को बढ़ा दीजिए वो संभव नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्योंकि यह देखिए ऐसे किसी भी समीधानिक आदेश के खिलाफ होगा यह क्योंकि ये समीधान में जो चीज़ें लिखी गई हैं आप उनके खिलाफ जा रहे हो जहां पर distribute कर दिया गया है power को आप वहां पर power का एक तरीके से interfere करने कोश्च करे हो कि हम उसके शित्र में भी आ जाएं ये शित्र जो है वो एक तरीके से नगर निगम के लिए नहीं है तो यहां पर यह हो गया clear हुआ अब यहां पर इन्हों ने बोला है कि ठीक है हम यह बात जो है वो आगे लेके जाएंगे यानि कि ग्रह मंत्राले के पास बेजेंगे अगर उनको सही लेगेगा तो यह जो बिल है वो सांसत में पेश किया जाएगा तो यह बात बोली है clear अब थोड़ा बात कर लेते हैं निजी सदस्य विधेक क्या होता है यह होगी हमारे सामने बाते हैं अब निजी सदस्य विधेक समझने से पहले यानि प्राइवेट बिल और आपको कहें कि पब्लिक बिल है इनको समझना है तो थोड़ी बहुत एक चीज आपको जाननी जुरूरी है देखिए लोक सभाम एलेस लिख रहा हूँ आज maximum seat इसके अंदर कितनी हो सकती है लोक सभा के अंदर तो maximum seat इसके अंदर 502 हो सकती है ये maximum हो सकती है आज की डेट में अगर current में पूछू हूँ current में कितनी seat है तो 545 है 545 में से दो जो है वो president के तौरा चुने जाते हैं एक तरिके समझो बचे कितने, बचे कितने 543, इस 543 का जब अभी लास्ट में जो चुनाव हुआ, अभी आपको इसकी बारे में थोड़ी बहुत डिटेल मैं दे देता हूँ, इस 543 में से, आपको पब्लिक बिल और प्राइविट बिल में मैं फर्क बता रहा हूँ, क्या हो रहे हैं, इस 543 मे से, जो गॉर्मेंट है, जो गॉर्मेंट बनी हुए कि इसकी, बीजिपी की, तो बीजिपी के पास है 301 सीट, और एंडिय यानि नैशनल डेमोकरिटिक अलाइन्स मिला दें, तो ये सीट बन जाती हैं, बढ़कर 337, वहीं अब पोजिशन के पास कितनी है, 206, clear, आप इन द गॉर्मेंट ये है याँपर, ये गॉर्मेंट में है, यानि ये सत्ता के अंदर है, clear, ये अपोजिशन के अंदर है याँपर, ये होगे आपके सामने लोकसभा, एक बार जारा राज्यसभा जो है, उनके बारे में भी एक बार बात कर लेते हैं, फिर आपको मैं पब्लिक और प्राइविट बिल समझा देता हूँ, maximum seat कितनी होनी चाहिए, राज्यसभा के अंदर 250 हो सकती है, और आज की date में, current में कितनी है, current में अगर बात करूँ, तो current में जो seat है, राज्यसभा के अंदर 245 है, अब इस 245 में से 233 seat जो है, या फिर कह सकते हैं कि उनको elect किया जा अब यहां पर 245 में से जो NDA है, जो BGP है, उनके पास कितनी है, 120 seat है, बाकी opposition है, उसके पास कितनी है, 117 है और 8 seat खाली पड़ी है, यह current का data मैंने आप लोगों को दे दिया, यह opposition के पास है, और यह NDA, जिसमें BGP आगी अपने पास, यह NDA के पास हो गई है आपर, clear हुआ अब आपको पता है कि government बना नहीं है, तो यहां पर इनके पास तो बहुमत है, तो बहुमत है तो यहां पर इन्होंने government बना रखी है, clear, अब government बना लिया, अब government बनाने के बाद, यानि परधान मंत्री चुन लिया गया, अब council of minister चुने जाते हैं, यानि cabinet minister आपको सुना उसको member of parliament, यानि सांसत बोला जाएगा, और लोग सबा के भी निर्वाची सदस्य को member of parliament बोला जाएगा, लेकिन minister, minister नहीं बोला जाएगा, minister जो है, यानि मंत्री जो है, तब बोला जाएगा, जब उनको cabinet के अंदर शामिल किया जाएगा, अब यहां पर cabinet बनता है, अब जो cabinet बनता है, इसकी संख्या निर्धारित होती है, 15%, 15% जनसंख्या, मतलब कि 15% से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, जितनी लोग सबा की सीटे हैं, उससे, यानि 545, इसका 15% आप निकाल लीजिए, आप 15% निकालेंगे, इससे ज़्यादा संख्या नहीं होने चाहिए, किसके इसके अंदर कौन-कौन शामिल हो सकते हैं, इसके अंदर देखिए, इसके अंदर शामिल हो सकते हैं, ये जो लोग सबा के सदस्ये चुने गए हैं, ये भी, और राज्य सबा अगर सरकार चाहे, तो राज्य सबा जिसे अपनी बीजिपी है, अगर वो चाहे कि मैं राज्य स सबा से कोई सदस्य को इस cabinet minister में डालना चाहूं तो डाल सकते हैं भई कोई भी आ सकता है इस cabinet minister के अंदर अब यह जो राज्य सबा से चुन लिए गए या थोड़े बहुत लोग सबा से चुन लिए गए 15% का दायरा पूरा हो जाता है तो यहां पर यह cabinet minister का गठन करते हैं cabinet minister बन जाता है तो यहां यह जो इनके द्वारा कोई बिल लाया जाता है इनके द्वारा को बिल लाया जाता है उसी बिल को बोला जाता है public bill यही होता है public bill और बाकी जो बच गए ये जो बाकी जो बच गए 15% को छोड़ दीजिए 15% किसके 545 के 15% को छोड़ दीजिए बाकी जितने भी Member of Parliament है जितने भी Member of Parliament है उनके दोरा अगर कोई बिल लाया गया तो वो कहलाता है Private Bill तो ये फर्क होता है Public Bill और Private Bill का उमीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आई होगी तो चली अब समझेंगे आप आप आपर क्या का गए है कि जो नीजी सदस्य विधेक नीजी सदस्य विधेक यानि Private Bill संसद के ऐसे सदस्य जो केंद्रिय मंत्री मंडल में मंत्री नहीं है यानि Cabinet Minister नहीं है कोई मंत्री नहीं है उनके द्वार अगर को बिल आया जाता है उसे Private Bill कहते है ये कौन त्यार करता है ये त्यार करता है जो ये वेक्ति लाता है उसकी जिम्मेदारी होता है और इसे सदन में अगर पेस करना है उसे Parliament में लाना है तो एक महीने पहल नोटिस देना होगा साथ ही साथ जो सरकारी बिल कहते है या फिर जो सारवजनिक बिल यानि Public Bill होता है उसको किसी दिन भी पेश किया जा सकता है किसी भी दिन पेश किया जा सकता है और उस पे चर्चा किया हो सकती है प्राइवेट बिल को सिर्फर सी शुक्रवार का दिन ही दिया गया है पेश होने के लिए कई विधेग जो काफी सारे विधेग आ जाते हैं यानि काफी सारे बिल आ जाते हैं कैसे उनको लाइन वाइज लाया जाएगा कभी कभी जो है मत पत्र का use कर लिया जाते हैं कि हाँ इसकी ज़ए प्रियोटी है तो ये नमबर वन पे ले आओ, ये सेक्ड नमबर पे ले आओ तो यहाँ पर सब मत के अधार पर यहाँ पर इस प्रणाली का use कर लेते हैं, clear हो गया साथ साथ अगर जो private bill आया है अगर जो private bill आया है उसमें संसद समीती जो है वो देखती है कि क्या उसके अंदर important है क्या उसको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए उसके अधारपी उसका वर्गी करन किया जाता है अगर यह जो private bill आया है उसका संसद में as-v-kriti यानि cancel कर दिया जाता है जैसे यह मांग आई है कि article 80 के अंदर शंशोदन किया जाई है बिल लाया गया है अगर यह as-v-krit कर दिया जाएगा तो सरकार का इसके उपर कोई फरक नहीं पड़ेगा वहाँ पर कोई इस्तिफा नहीं देगा तो आप सोचोगे कि आप जो public bill आता है अगर वहाँ पर वो लेके आ जाते हैं उनका अगर fail हो जाते हैं तो क्या वो इस्तिफा देदी कि सरकार यह वाली important बात है तो थोड़ा बहुत शांतर हो इसके बारे ही बात करेंगे clear अच्छा चर्चा के समापन पर विधे का संचालन करने वाला सदस्य या तो संबंदित मंतरी के अन्रोध पर अभी कोई मंतरी उन्होंने का कि देखिए ऐसा नहीं हो सकता आप बिल वापस ले लिजिए तो बिल वापस ले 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 अगर बिल वापस नहीं लेना चाते तो आगे विकल बढ़ा सकते हैं वो लेकिन यह बिल आगे बढ़ेगा यह cancel ही होगा कैसे होगा अभी मैं आपको ल कंतरी के अलावा चोड़ दो बाकी किसी के दोरा बागर परस्तूत कर दिया गया उसे कहेंगे क्या कहेंगे प्राइविट बिल यहां पर सरकार की नीतियां आती है प्राइविट जो पब्लिक बिल है वो सरकार लेके आ रहे हैं तो वह बहां पर यह बता रहे हैं कि हम क्या क करना चाहते हैं तो उनकी नीतियों को परदर्शित करते हैं यह जो apposition की नीतियों को परदर्शित करता है यहां पर इसके पास होने की संभावना बहुँ जादा है obviously सरकार जो है वो यहां पर power में majority के अंदर है यह तो pass हो गई लेकिन यहां पर इसकी संभावना कम होती है होता है नहीं करनी देते हैं यह जो आया है इसको भी रद कर दिया जाएगा clear अगली बात संसर द्वारा सरकारी विदेख सरकार को इस्तिवाद देना पड़ सकता है कि अगर public bill आया minister लेकर आये और यह pass नहीं हुआ तो सरकार को resign देना पड़ जाएगा क्यूं भई ऐसा इसलिए कि आप यह बता रहे हो कि आप अपने जो सरकार है या आपने जो सरकार बना रखी है आपका उसके अंदर ही विश्वास नहीं रहा तो विश्वास नहीं रहा तो यानि एक तरीके से गड़ बढ़ा गया मामला और यहां पर resign nation की बाद आ जाती है सरकार के लेकिन अगर private bill अगर एस्विक्रित होता है तो कोई फरक नहीं पड़ता सरकार के उपर उसको कोई लेना देना नहीं सरकारी विध्यक को संसरत में पेश होने के लिए साथ दिनों का notice देना होता है लेकिन वहीं अगर private bill लेके आने तो एक महीने पहले का notice दिया जाना चाहिए और इससे संबंदित विभाग अच्छे ये bill कौन त्यार करते हैं अगर defense minister के दवार ला गया तो defense ministry त्यार करेंगे clear इसे कौन त्यार करेगा private bill को ये जिस वेक्ति के दवार लाया गया है उस वेक्ति के दवार इसको त्यार किया जाता है clear हो गए यहां पर उमीद करता हूँ कि ये जो चीजे हैं आप लोगों को समझ में आई होगी कि private bill क्या होता है government bill क्या होता है और ये जो विधेग लाने की मांग की जा रही है संशोधन करने की मांग की जा रही है किसके अंदर article 80 के अंदर जो यहां पर कि एक निर्वाचक मंडल का मतलब कि यहां पर गठन किया जाए जिसके अंदर पार्षद हो जो उस पार्षद जो यह पार्षद है इनके पास इतनी पावर हो कि राज्यसभा के एक विक्ति को यह चैनित कर सके इनको चुनने का अधिकार आ जाए अच्छा article 84 भी आपको ध्यान रखना है जिसके अंदर qualification दी गई है राज्यसभा की मतलब सदस्य बनने की qualification क्या होगी और साथ इसाथ 102 article आपको ध्यान रखना है जिसके अंदर disqualification कैसे निकाला जाएगा यह सारी बाती जो यहां पर लिखी गई है तो यह additional information होगी तो like करिए अगर यह समझ में आई है subscribe कर दीजिए जो लाल कलर का बटन है तो उसका रंग रंग उड़ा दीजिए और पीडियो जो आप लोगों को description box में लेटिग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा तो वहां पर आप डाउनलोड कर सकते हैं कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं और ऐसी इंट्रस्टिंग इंफोमेशन के लिए बने रही हमारे साथ thank you for watching this